नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विशेक कुमार से हो और आपका स्वागत करते हैं एक्सपर्टीज के उपर आज की वीडियो जो रहेगी वो PGT जोग्रिफे के प्रिविएस येर कोशन के हम बात करेंगे ठीक है बहुत इंपॉर्टन कोशन रहने वाले हैं वीडियो को अंत त हिस्सा है या लगू हिमाले का हिस्सा है आंतरी हिमाले का हिस्सा है या प्रांस हिमाले का हिस्सा है तो जो दोस्तों पीर पंजाल है वो आपका लगू हिमाले का हिस्सा है ठीक है तो लगू हिमाले को हम मद्ध हिमाले भी कहते हैं लेसर हिमाले भी कहते हैं और हिमाचर हिमा हो जाएगे याद रखेंगे दूसरी आपके हो जाएगी लद्दाक ठीक है तीसरी आपके हो जाएगी जासकर तो इस तरीके से नौर्ट से साउट का सिक्रंस में आपसे पूछा जाता है पर हम बात करें लगू ही मालेकी तो इसकी चोड़ाई 10 से 100 किलोमेटर के आसपास है औ तो अधिकतम उचाई जो है वो आपके 5000 मीटर तक पाई जा सकती है तो कुछ स्रेणी है जो बहुत इंपोर्टन्ट है जिसमें आपका पीर पंजाल है जो कि जहलम और व्यास नदियों के बीच में कश्मीर में है और पीर पंजाल स्रेणी में बनिहाल और पीर पंजाल दर् अब यहां से एक कोशन आया हुआ है पीजीटी में कि जो बनिहाल दर्रा है वो तिन दो शहरों को जोडता है तो वो आपका हो जाएगा जम्बो कश्मीर और आपका हो जाएगा श्रेणी ठीक है वहीं अगर मैं बात करता हूँ धौलादर श्रेणी की तो यह आपका हिमाच के बाद है कि लगू और मद्ध हमाले के में कश्मीर घाटिवा हिमाचल की कांगडा लाहुलिस पिती घाटिया और फलो की क्रिशी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है तो यहां पे आपको सेव की खेती अरा अकरोट जैसे फल की खेती आपको यहां बहुत ज़्यादा दे देखे जाते हैं कश्मीर में मर्ग जैसे गुलमर्ग और सोन मर्ग यह भी याद रखेंगे और उत्तरा खंड में बुग्याल और पयार यह दो चीज़े पाई जाते हैं तो यहां से भी एक कोशन पीजी टे में ही आया था कि बुग्याल और पयार कहां पर पाई जाते हैं तो वो आपका हो जाएगा उत्तराखन चलिए अगला कोशन देख लेते हैं सेकेंड जिसमें अक्षान सर रेखाओं के मध्य दूरी भूमध्य रेखा की और कम होती है वह कौन सा प्रक्षेप है तो वो आपका हो जाएगा धुरुविये खंबध्य समच्छेत्रफल प्रक्षेप ठीक है अब इसकी रचना जो है वो जे एच लेंबट ने करी थी याद लखेंगे ठीक है तो किसकी पोलर जैनितल इक्वल एरिया प्रोजेक्शन की खोज जे एच लेंबट ने करी थी जो कि एक माच्छित्रकार थे इससे लेंबट का धुरुविये खंबध्य समच्छेत्र प्रक्षेत्ध भी कहा जाता है अब हुटा क्या इस में अक्षांस रेखाओं के मद्य दुरी धुरुवों से भूमत्य रेखा की तरफ कम होती जाती देखें यहां धुरुवों पे तो ज़्याद है पर भूमत दिरेखा पे क्या हो जाती है कम होती चली जाती है तो यह चीज याद रखेंगे बाहर से अंदर की तरफ कम हो रही है समचेत्र और धुरुविय चेत्र की शुद्ध आकरती प्रदर्शित करने की कारण इस धुरुव से भूमत रेखा की और देसांते रेखाओं की मापने घटने लगती है धुरुव के समीप वरती भागों की आकरती का काफी शुद्ध रूप यह प्रदर्शित करता है परन्तु धुरुव से दूर जैसे भूमत रेखा की और छेत्र की आकरतियों में विक्रती बहुत ज्यादा बढ़ती जाती है ठीक है अब देखें नौर्थ पोल पे तो सही डिटेल दे रहे हैं पर जिस तरीके से हम इक्वेटर की तरफ से जाते हैं तो डिस्टॉर्शन जो है या जो आपकी विक्रती है वो आपको ज्यादा दिखाई देगी ठीक है अगला कुशन है एक बोन प्रक्षे 50 दिगरी उत्तर मानक अक्षांस के अधार पर बनाया जाए तो अक्षांस रिखाओं की वक्रता बढ़ेगी या घटेगी ठीक है तो तब वक्रता क्या होगी घटेगी या रिखेंगे तीसरा अप्षन घटेगी ठीक है चलिए अगला कोशन है केंद्रियता के जिसम आप से विचलनों के वर्ग का योग नियुंतम होता है वह क्या कहलाता है तो वह आपका होता है माध्य ठीक है क्या होता है आपका माध्य ठीक है अब इसमें हमेशा पद विचलनों का योग क्या होगा शून्य होगा मिल चीज यह है अ होता है यह चीज भी याद रखेगा माध्य केंद्रिय प्रवर्ति को प्रदर्शित करने का सबसे आसान तरीका है सबसे आसान तरीका माध्य है अब वहीं बात करते हैं किसी वित्रण में सबसे अधिक बारम बारता वाले मुल्ले को हम क्या कहते हैं तो कोई भी अगर श्रणी में बार बार बहुत बार नंबर आया है तो वो बहुलक कहलाता है ये चीज़ याद रखेंगे अब बहुलक का फॉर्मुला क्या है बहुलक बराबर तीन माद्धे का माइनस दो माद्धे याद रखेंगा ठीक है कभी-कभी आपके एक्जाम में फॉर्मुले भी पूछ लिए जाते हैं यदि समंकों में कोई इस्थिरांग घटा दिया जाए तो उसका प्रमाप विचलन क्या होगा तो उसका प्रमाप विचलन जो है तो उसके अनुपात में changes आपको देखने को मिल जाएंगे यह चीज याद रखेंगा ठीक है तो पुराना माद्धे में जितने भी समंकों का परिवर्तन होता है वह अपने अनुपात में परिवर्तन हो जाता है यानि वो क्या हो जाता है परिवर्तित हो जाता है यानि उसका इस्तिराख जो है वो बढ़ जाता है यह चीज याद रखेंगे अब जैसे याँ जोड देखते है x प्लस a है बाकी x माइनस a गुणा x इन्टू ये भाग ये है तो x पुराना माद्धे है और a जो है वो नए समंख है तब ये चीज़े बनती है अगर मैं गुणा बराबर नया वैरियंस a square into पुराना वैरियंस a square तो formula हमारा क्या निकल के आदाता है hd पुराना hd upon में a निकल के formula आ जाता है तो उसमें आपको बढ़ता हुआ नंबर ही दिखाई देगा अगला कोशन है समंखो को इस्थिरांक से विभाजित करने पर क्या प्राब्थ होता है तो समंखो को इस्थिरांक से विभाजित करने पर जोड़वा घटाने पर विचलन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है ठीक है तो दोनों क्या रहेंगे और परिवर्थित रहेंगे याद रखेगा फोर्थ ओप्षन इसका करेक्ट ओप्षन है याद रखेगा चलिए अगला कुशन देख लेते हैं मेंटल जिन शेलो से निर्मित होता है उसको हम क्या कहते हैं तो बेसिकली मेंटल जो है आपको पहले मेंटल के बारे में पता होना चीए तो मेंटल मोह असंबंदता से लेकर धरातल में 2900 किलोमेटर की गहराई तक पाया जाने वाला भाग है 2900 किलोमेटर याद रखेगा मेंटल का उसात ताप्मान 1300 dC तक पाया जाता है इसमें सिलिकेट के परकार के खनिज्ञ बहुत जादा होते यदि जो खनिज होते हैं उसमें सिलिकेट बहुत जादा पाया जाता है mental में peridotite और dunite चट्टाने अधिक पाई जाती है तो यहां दूसरा option देख सकते हैं peridotite दे रखा है तो यह mental में बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलता है mental में सरवाधिक मातरा में पाई जाने वाले योगी कौन से है silicon dioxide, magnesium oxide और low oxide तो इन तीनों element को आप याद कर लीजेगा क्योंकि mental के उपर भी बहुत ज़्यादा question बनते है वहीं अगला question सही कथन को आपको चुनना है तो मोहोरेखा स्थलकंड बाद दुरबत्ता मंडल को प्रथक करते है तो कहीं न कहीं यह option सही है बट जो examination board था उसने इस question को क्या कर दिया था cancel कर दिया था ठीक है तो इसको हम क्या कर देते हैं cancel समझ लेते हैं अगले question की तरह बढ़ जाते हैं तो अगला question जो है नियूनतम गहराई पर magma का गुंबदा कर जमाव क्या होता है बहुत गहराई में तो आपका betholit होता है पर नियूनतम गहराई में आपको क्या मिलेगा लेकॉलित मिलेगा याद रखेगा fourth option लेकॉलित आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो लेकॉलित गुंबदा कार संरचना के रूप में पाया जाता है लेकिन इसके गहराई काफी कम होती है इसके अंदर परद्दार चट्टानों के मध्य में होता है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेकॉलित तो यह डोम शेप है और यहाँ परद्दार चट्टानों के बीच में है लेकोलित की गहराई कम होने के कारण इसकी उपरी सताय अपरदन के बाद दिखाई देने लगती हो और ये जो फीचर है वो आपको डेजर्ट में दिखाई देना शुरू हो जाएगा ठीक है? चलिए आगे देखते हैं नदी घाटी के गहरा होने की सहायक कारण कौन से है? तो जो नदी घाटी है वो गहरा क्यों होती है? तो हम देख लेते हैं अपघर्चन भी उसका रीजन है सन्ली घर्चन भी उसका रीजन है जलिए दबाव भी उसका रीजन है और गर्थी का छेदन भी यानि यह आपका दूसरा option जो है बिल्कुल correct answer यह चारोगी reason जो है वो नदी की घहराई को क्या करते हैं प्रभावित करते हैं तो बिसेगली होता क्या है कि लंबवत अपघरशन नदी की युवावस्था में सबसे ज़्यादा होता है जिससे नदी घाटी की घहराई में वृद्धी होती है ठीक है पहली बात तो यह लंबवत अपघरशन के द्वारा नदी की तली पर संकीन और घहरे घर्तों का निर्मार होता है जिनको हम पोर्ट होल्स या जलगर्तिका कहते है ठीक है जब जलगर्तिकाओं का आकार और गहराई और ज्यादा बढ़ जाती है तो उसको हम अवनमन कुंड कहते है यानि पोर्ट होल्स से ही अवनमन कुंड का क्या होता है विकास होता है जब जलके दबाओ के कारण तूटने और फूटने लग जाती है तो इसको हम कहते हैं गतिक दबाव यानि हाइडरोलिक प्रेशर इसकी वज़े से भी गहराई जो हो आपको ज्यादा देखने को मिल जाती है चलिए अगला कोशन देखते हैं आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होता है तो क्या होता है त नई से मेजर किया जाता है ये भी याद रखेगा अब आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होगा तो समुंद्र इस तरह क्या हो जाएगा घट जाएगा अब यहां समस्ते हैं कैसे समानत है अधिकांस नदिया सागरों में समाथ होती है इसलिए सागर तल की इस पर सरेखा आधार तल की अंतिन सीमा को प्रदर्शत करते हैं यह आधार तल नदी के मुहाने से उदगम तक एक निश्कोड यानि स्मूद कर्व के रूप में होता है जिसका उपरी भाग अवतलाकार होता है यानि अवतल शेप में होता है आधार तल की संकलपना 1875 में दी गई थी और पॉवल ने संकलपना को गदी थी और ये भी PGT का कोशन है जब सागर तल में उठान होता है तब आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होता है यानि सागर तल ऊपर उठेगा तो आधार तल में धनात्मक परिवर्तन होगा और जब सागर तल में गिरावट होगी तो आधार देखते हैं, अगला कोशन है सम मंदल में निमलिकित में से कौन-कौन से आते हैं, तो समताप मंदल भी आता है, शोब मंदल भी आता है, और मध्य मंदल भी आता है यानि 1, 2, 3, यानि दूसरा option बिलकुल correct है, बहिर मंदल नहीं आता है, ये याद रखेंगे, वो विशम मंदल में आता है तो सम मंदल के बारे में देख लेते हैं कि धरातल से 90 किलोमेटर के उचाई तक, वाईव मंदल में पाई जाने वाली जितनी गैसे हैं, उनका आयतन लगबग स्थिर रहता है, इसलिए इसको सम मंदल कहा जाता है तो पहले explanation सुनते हैं और दूसरा प्रतिविकरण की तरंगे, यानि वन और टू, बिलुकुल क्या है? करेक्ट है अब क्यों? वाईव मंदल के द्वारा पार्थि वि्गरण का पुने फ्रातल की और विकरण करना प्रती विकरण या प्रती लोवग्विंविकरण या इसको counter radiation कहते हैं जल्वास रहएँ दोबारा धरातल की तरफ का करता है उसको भेज देता है जिसकी वज़े से हमारा धरातल है वो गरम रहता है प्रति विक्रण के प्रभाव से धरातल और निचलेवायो मंदल उश्मा बनी रहती है जिसके कारण हरित ग्रह जो प्रभाव है वो बढ़ जाता है और हरित ग्रह प्रभाव बनने की वज़े से ग्लोबल वार्मिंग भी क्या होती है बढ़ जाती है चलिए आगे देख लेते हैं अगला खुशन यदि पृतिवी पर किसी प्रकार का संचरण नहीं होता है तो हम तापमान अनुभव कैसा करेंगी तो हम तापमान अधिक्तम विश्यम अनुभव करेंगी कहीं बहुत ज्यादा हो जाएगा और कहीं बहुत ही ज्यादा कम देखन को मिल सकता है ठीक है अगला है समताप रेखा है उन स्थानों को मिलाती है जहाँ पर क्या होता है तो समताप रेखा है नाम से ही पता लग रहा है अभिदी कि तापमान समान हो यानि जिन छेत्रों का समान तापमान होता है उन छेत्रों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते है समताप रेखा कहते हैं ये चीज़ याद रखे अब इस्थलिय उचाई के कारण उत्पन ने तापय भिनिता को दूर करने के उद्धिश्च से वास्तविक तापमान को सागर तल के बराबर घटा लिया जाता है घटा लिया जाता है भुगोल में प्राए उन समताप रेखाओं का परियोग गया जाता है जो समान औसत मांसित तापमान वाले स्थानों को मिलाती है यानि हम जितने भी प्लेस को जोड़ेंगे तो ये क्या होगा इनके औसत तापमान को सामिल करते हैं ना कि उच्छे तम तापमान को याद रखेगा औसत तापमान अगला जो कोशन देखते हैं किसी दिये हुए वायू के दरवमान में उपलब्द जलवास्थ के दरवमान को क्या कहते हैं तो ये भी question जो है इसको भी संसाने क्या कर दिया था पर तो याद रखे दिये हुए वायू के द्रवमान में उपलब्दो दो जल्वास्त होती है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम निर्पेक्ष यानि निर्पेक्ष आदरता के नाम से जानते हैं ये याद रखेगा चलिए अग बढ़ती दर से बढ़ेगी याद रखेंगे ठीक है 19 question उर्दुवा विक्षित मेग का परकार क्या है तो ये भी संस्था ने इस question को cancel कर दिया गया था तो आज का जो आखरी प्रशन है वो जी है कि द्रुबो की और विक्षेपन बल बढ़ता है या घड़ता है तो भी के घुर्णन के कारण उत्पन बल जिसके परणाम सरुत हवाओं की दिसा बदल जाती है उसको कोरियोलेस बल कहते हैं और देख सकते हैं धुरूबों पर क्या होता है सच्छीया से दसंवलों साथ परतीशत होता है और आपका 30 डिग्री पर 50 परतीशत होता है और 0 पर 0 तो आज के लिए इतना ही कल मिलते हैं और ने वीडियो के साथ to अगर वीडियो पशन्द आई तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी और Vidiols को लाइक करिए और वीडियो को जेतना शेयर हो सकते उतना शेयर करिए निकल मिलते हैं एक और इंफर्मेटी वीडियो के साथ झाल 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 झाल